Hello बच्चों, कैसे हैं आप सब। आज हम सीखेंगे Bathroom में इस्तेमाल होने वाले Items के नाम Hindi और English दोनों में। तो चलिए शुरू करते हैं। बच्चों, ये है दर्पण। दर्पण को English में कहते हैं मिरर। ये है साबुन। साबुन साबुन को English में कहते हैं सोप। सोप। ये है मग। मग मग को English में कहते हैं मग। और ये है तौलिया। तौलिया तौलिया को English में कहते हैं टॉवेल। और ये है बाल्टी। बाल्टी बाल्टी को English में कहते हैं बकेट। और ये है दांतों का ब्रश। दांतों का ब्रश, इसको English में कहते हैं टूथ ब्रश। और बच्चों, ये है दंत मंजन। दंत मंजन दंत मंजन को English में कहते हैं टूथपेस्ट। और ये है जीभ छिलनी। जीभ छिलनी, इसको English में कहते हैं टंग क्लीनर। Tongue cleaner. और ये है साबुनदानी। साबुनदानी, इसको English में कहते हैं सोप केस। और बच्चों, ये है केश मार्जक। केश मार्जक, इसको English में कहते हैं शैम्पू। शैम्पू। और बच्चों, ये है कपड़े धोने का ब्रश। कपड़े धोने का ब्रश, इसको English में कहते हैं क्लोथ्स वॉशिंग ब्रश। And ये है उस्तरा। उस्तरा उस्तरा को English में कहते हैं रेजर। रेजर। और ये है दाढ़ी बनाने का ब्रश। दाढ़ी बनाने का ब्रश, इसको English में कहते हैं सेविंग ब्रश। Shaving brush. और ये है दाढ़ी बनाने की क्रीम। दाढ़ी बनाने की क्रीम, इसको English में कहते हैं सेविंग क्रीम। Shaving cream.
और बच्चों ये है नल, नल। नल को English में कहते हैं टैप, टैप। और ये है बाल सुखाने की मशीन, बाल सुखाने की मशीन। इसको English में कहते हैं hair dryer, hair dryer. And ये है कपड़े धोने का पाउडर, कपड़े धोने का पाउडर। इसको English में कहते हैं washing powder, washing powder. And ये है कचरे का डब्बा, कचरे का डिब्बा। इसको English में कहते हैं डस्टबिन, डस्टबिन। And ये है शौच का कागज़, शौच का कागज़। इसको English में कहते हैं टॉयलेट पेपर, टॉयलेट पेपर। और ये है स्नान टब, स्नान टब। इसको English में कहते हैं बाथ टब, बाथ टब। और ये है गीज़र, गीज़र। इसको English में कहते हैं गीज़र। और ये है चिलमची, इसको English में कहते हैं वॉश बेसिन। ये है बच्चों फुहारा, फुहारा। इसको English में कहते हैं शावर। और ये है बच्चों शौचासन, इसको English में कहते हैं कमोड। और ये है कपड़े धोने की मशीन, इसको English में कहते हैं वॉशिंग मशीन।